हेलो फ्रेंड्स, मैं SHAILENDRA SINGH स्वागत करता हूं आपका arvindinstitute के इस ऑनलाइन पोर्टल में। फ्रेंड्स, पिछले वीडियो में हम लोगों ने बात किया था number of factors का, जहां आज हम बात कर रहे होंगे सम ऑफ फैक्टर का। और बच्चे, ये आपके एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है, इससे क्वेश्चन पूछे भी जाते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले स्टार्ट करने से पहले हम लोग बात करेंगे कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट की। तो आप आइए बात किया जाए सबसे पहले कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट का। तो अगर आपने पिछला वीडियो देखा होगा फ्रेंड्स, तो हम लोगों ने वहां बात की थी कि हम कैसे किसी भी number का फैक्टराइजेशन करने के बाद उसको पावर के फॉर्म में लिखते हैं। तो वहां मैंने बताया था कि सबसे स्टैंडर्ड फॉर्म जो होगा वो आप लिखोगे a to the power x into b to the power y into c to the power z को। और जब आप ऐसे लिख लोगे फ्रेंड्स, तो यहां पे अब बात हम करेंगे कि सर अगर sum of factor, sum of factor हमसे पूछा जाएगा तो हम कैसे निकालेंगे। अगर आपको पिछला वीडियो याद होगा फ्रेंड्स, तो वहां बात हुई थी कि सर number of factor कैसे निकाला जाएगा। और याद होगा तो मैंने कहा था बच्चे कि यहां पे जो भी पावर होता है आप उसको एक एक बढ़ा लेते हो और वही आपस में गुणा हो जाता है और वो होता है अपना number of factor. लेकिन यहां क्या बात करनी है, सम ऑफ फैक्टर। और यहां पे मैं आपको कॉन्सेप्ट दूंगा कि सम ऑफ फैक्टर कैसे निकाला जाएगा। लेकिन बच्चे, अगर वो बच्चे होंगे जो पहली बार वीडियो को देख रहे होंगे, उनको ये ना समझ में आए कि सर आपने ये पावर के फॉर्म में कैसे लिख दिया, तो उन बच्चों के लिए जैसे कि मैंने एक संख्या लिया बच्चे 36 का, और इसको 2 से अगर डिवाइड करूंगा तो आप कहोगे सर 18 टाइम्स जाएगा, फिर 2 से डिवाइड करूंगा आप कहोगे सर 9 टाइम्स जाएगा, फिर 3 से जी किया जाएगा 3 टाइम्स जाएगा, और फिर 3 से करूंगा तो ये 1 टाइम्स जाएगा। मतलब कि जब मैंने इसको फैक्टराइज किया बच्चे, तो इसको अब मैं किस पावर में लिख सकता हूं, तो आप कहोगे कि सर दो दो बार है तो 2 की पावर 2 होगा, और 3 भी दो बार है तो ये 3 की पावर भी क्या हो जाएगा, 2 हो जाएगा। और जब इसको इस फॉर्म में लिख लिया बच्चे, तो अगर पिछले वीडियो से क्वेश्चन पूछा जाए कि सर number of factor क्या होंगे, तो हम लोग क्या बता पा रहे होंगे बच्चे, यहां से हम लोग कहेंगे कि सर पावर को एक एक इंक्रीज कर लीजिए, मतलब थ्री इंटू थ्री, और ये कितना हो जाएगा फ्रेंड्स, 9 हो जाएगा। लेकिन बच्चे यहां पे हमसे क्या पूछा गया, हमसे तो पूछा गया सम ऑफ फैक्टर क्या होगा। तो यहां पे अब ध्यान से आप समझना कि अगर सम ऑफ फैक्टर पूछ ले तो फिर हम कैसे निकालते हैं। तो देखो बच्चे, सबसे पहला काम जो करेंगे वो ये करेंगे कि पहले वाले टर्म को उठाएंगे और इसको यहां पे power a to the power x है तो हम स्टार्ट इसे करेंगे a to the power 0 से। मतलब यहां कोई भी पावर हो, पावर 2 हो, 3 हो, कुछ भी हो, आपको स्टार्ट कहां से करना है, a to the power 0 से, और plus a to the power 1 होगा। और जाना कहां तक है बच्चे, तो ये जो भी पावर मैक्सिमम लिखा होगा उस पावर तक जाना है लेके। मतलब समझ पा रहे होंगे अपने बच्चे कि 0 से स्टार्ट करना है और जो पावर यहां होगा वो मैक्सिमम पावर तक जाना है।
इसी तरह से दूसरे वाली वैल्यू b के साथ हम करेंगे, इसकी भी शुरुआत हम ज़ीरो से करेंगे और जाएँगे कहाँ तक बच्चे? तो आप कहोगे कि सर b की पावर यहाँ क्या है, y है, तो हम y तक जाएँगे। और इसी तरह से बच्चे हम तीसरे वाले टर्म की शुरुआत करेंगे जो कि अपना है क्या, c, और यहाँ पे c की पावर ज़ीरो से होगा और ये जाएगा कहाँ, आप कहोगे कि सर c के पावर कहाँ तक, z तक जाएगा, और ये वैल्यू अपनी जो बनेगी वो देगा सम ऑफ फैक्टर, मतलब a to the power zero से लेके a to the power x तक पहले वाले टर्म को, दूसरे के लिए b to the power zero से b to the power y तक, और तीसरे के लिए c to the power zero से c to the power z तक जाएँगे। क्लियर हो रहा होगा बच्चे? अब हम बात करें, इसी में तीन क्वेश्चन पूछे जाते हैं फ्रेंड्स। पहला होता है सम ऑफ फैक्टर, दूसरा होता है इवन फैक्टर, मतलब कि आपको सम ऑफ इवन फैक्टर, जो सम संख्याएँ उनके फैक्टर का योग क्या होगा, और तीसरा क्वेश्चन जो अपने से पूछा जाएगा वो पूछा जाएगा कि सम ऑफ ऑड फैक्टर क्या होगा। तो अगर total number of sum of total factor पूछेगा फ्रेंड्स तो वो पहला पॉइंट हमारा ये हो गया। लेकिन अगर दूसरा हमसे पूछ लिया जाए, जहाँ वो हमसे पूछ रहा है कि सर इवन number का जो सम होगा वो क्या होगा, इवन का जो सम ऑफ फैक्टर करेंगे वो क्या होगा, तो वहाँ पे क्या होगा बच्चे, बस आपको एक बात का ध्यान देना है कि ये जो आप ऑल फैक्टर में जो a to the power zero लिखा करते थे वो वहाँ नहीं आएगा। मतलब इसकी शुरुआत होगी बच्चे a to the power one से, और ये कहाँ तक जाएगा, a to the power x तक जाएगा। अब आप कहोगे सर b के साथ क्या करेंगे, तो बच्चे b और c के साथ कोई चेंज नहीं होता था। अगर आप प्रीवियस वीडियो में देखोगे तो वहाँ भी जब हम नंबर ऑफ फैक्टर निकालते थे तो टोटल फैक्टर में हम सबको एक एक बढ़ा दिया करते थे, लेकिन जब हम इवन फैक्टर निकालते थे तो चेंज केवल किसके साथ होता था, पहले वाले के साथ, और जब ऑड फैक्टर भी निकालते थे तो हम पहले वाले को स्किप कर देते थे। यहाँ भी वही होगा कि हम केवल पहले वाले में चेंज करेंगे, बाकी जैसे है वैसे ही उतार दिया जाएगा। मतलब b to the power zero से होते हुआ ये b to the power y जाएगा और अगला c to the power से c to the power z जाएगा। और इसी तरह से फ्रेंड्स तीसरा टर्म अगर हमसे सम ऑफ ऑड फैक्टर पूछा जाए, सम ऑफ ऑड फैक्टर पूछा जाएगा तो फिर हम क्या करेंगे, तो वहाँ क्या होता था बच्चे नंबर ऑफ फैक्टर में तो आप कहते थे कि सर सम वाले में तो हम पहले वाले टर्म को स्किप कर देते थे, छोड़ देते थे, तो यहाँ भी आप पहले टर्म को छोड़ दोगे और दूसरा टर्म जैसे होगा वैसे ही रखा जाएगा और थर्ड टर्म जैसे होगा वैसे ही रखा जाएगा। तो ये आपको अच्छे से समझ में आना चाहिए फ्रेंड्स कि अगर सम ऑफ फैक्टर निकालना है तो ज़ीरो से शुरू होगा, जहाँ तक पावर है वहाँ तक जाएगा। अगर इवन फैक्टर निकालना है तो पहले वाले में बस a to the power zero को छोड़ेंगे, बाकी जैसे है वैसा ही रहेगा। और थर्ड ऑड अगर पूछेगा बच्चे तो हम सर पहले वाले को स्किप कर देते हैं, इस वाले को स्किप कर देंगे और ये और ये जो है वो जैसे ज़ीरो से शुरू होके जहाँ तक पावर है वहाँ तक जाएगा।
क्लियर हो रहा होगा यहां तक। अब इन्हीं कॉन्सेप्ट के साथ हम आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन पे आते हैं और इनका यूज करके आपको दिखाते हैं बच्चे कि अगर आपको इतना पता है तो आपके एग्जाम में क्वेश्चन कितनी आसानी से सॉल्व हो रहे होंगे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं फ्रेंड्स, वहां से इस कॉन्सेप्ट को यूज किया जाए। जैसे आपके सामने लिख के आ गया 160, तो सबसे पहले आप कहोगे कि सर 160 का फैक्टोरियल ले लो, तो दो से जब आप डिवाइड करोगे तो 80 टाइम्स जाएगा, फिर दो से जाओगे बच्चे 40 आएगा, फिर दो से जाओगे यहाँ 20 आ गया, फिर टू से जाओगे 10 आएगा बच्चे, और फिर टू से जाओगे तो यहाँ 5 आएगा, और 5 से जाओगे तो फिर 1 आएगा। क्लियर है यहां तक? अब एक बात बताना बच्चे, यहां एक दो तीन चार पांच, मतलब दो कितनी बार है? आप कहोगे कि सर टू तो फाइव टाइम्स है, और यहां पे फाइव कितनी बार है? तो आप कहोगे कि सर फाइव तो वन टाइम्स है। हाँ या ना? क्लियर है इतना? अब एक बात बताना कि अगर ये हमने पावर के फॉर्म में बदल दिया, जो कि यहां पे इस फॉर्म में था, चेंज कर लिया, अब हमको सम ऑफ फैक्टर निकालना है, तो हमें करना क्या है, a to the power zero से a to the power x तक जाना है। तो इसी तरह से अगर हमको यहां पे बच्चे निकालना होगा तो हम क्या करेंगे, तो हम सबसे पहले कहेंगे कि सर इसमें हम टू की पावर जीरो से लेते हुए टू की पावर वन जाएंगे, टू की पावर टू होगा, टू की पावर थ्री होगा, टू की पावर फोर होगा और टू की पावर फाइव तक जाएंगे, क्योंकि यहां मैक्सिमम पावर कितना है, पांच है। और इसी तरह से दूसरे वाले टर्म के लिए फाइव की पावर जीरो और प्लस फाइव की पावर वन जाएंगे, क्योंकि ये केवल एक बार है तो वन पावर तक मैक्सिमम जाएंगे। अब क्या करना है बच्चे, आप बताओ कि टू की पावर फाइव क्या होता है? आप कहोगे सर थर्टी टू होगा। टू की पावर फोर क्या होगा? आप कहोगे सर सिक्सटीन होगा। टू की पावर थ्री की वैल्यू एट होगी बच्चे, टू की पावर टू की वैल्यू फोर होगी, टू की पावर वन टू हो जाएगा और टू की पावर जीरो की वैल्यू वन हो जाएगी। इनको हमको आपस में ऐड करना है और दूसरा वाला टर्म जो है बच्चे फाइव की पावर जीरो वन होगा और फाइव की पावर वन फाइव हो जाएगा। तो यहां से जो हमें मिलेगा वो तो सिक्स मिलेगा, लेकिन यहां से अपने को क्या मिलेगा, तो आप ऐड कर दो बच्चे, तो ये बत्तीस और सोलह कितना हो जाएगा, फोर्टी एट, और फोर्टी एट और ये दो मिलके फिफ्टी हो जाएगा, और आठ चार बारह एक तेरह, टोटल ऐड करोगे तो सिक्सटी थ्री हो जाएगा। मतलब सिक्सटी थ्री का मल्टीप्लाई किससे करना है, इस वाले टर्म सिक्स से, और इसको जब आपस में मल्टीप्लाई करोगे बच्चे तो छह का अट्ठारह का आठ आएगा और छह छह छत्तीस और एक कितना हो जाएगा सैंतीस, मतलब कितना टोटल आएगा थ्री सेवेंटी एट। और यहां से अगर बच्चे आप ऑप्शन देखोगे तो यहां से थ्री सेवेंटी एट अपना कौन सा ऑप्शन है, सी नंबर वाला ऑप्शन है। क्लियर हो रहा होगा बच्चे। एक क्वेश्चन और लिखते देखते हैं कि इसको कैसे सॉल्व किया जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 210। अब सबसे पहले बच्चा क्या करोगे आप कि 210 का आप फैक्टराइजेशन करोगे। आप कहोगे सर दो से जाते हैं तो ये दो एक कम दो, जीरो, दो पंचे दस हो जाएगा। फिर आप कहोगे सर तीन से जाते हैं, तीन त्रिक का नौ, तीन पचे पंद्रह होगा, और फिर आप बच्चे फाइव से जाओगे सेवन टाइम्स जाएगा, और सेवन से जाओगे ये वन आ जाएगा। अब इसका फैक्टराइजेशन अगर हो गया तो इसको पावर के फॉर्म में कैसे लिखोगे? तो आप कहोगे कि सर यहाँ एक काम करते हैं, दो एक बार है तो टू की पावर वन हो गया, थ्री भी एक बार है तो थ्री के पावर वन हो गया, फाइव भी वन टाइम्स है तो फाइव की पावर वन, और सेवन भी एक बार है तो सेवन की पावर वन हो गया। अब एक बात बताना बच्चे, आपने पढ़ा कि सर पावर तो जीरो से शुरू करते हैं और जहां तक जाता है वहां तक जाते हैं, तो एक बात बताना, टू की पावर जीरो प्लस ये टू की पावर वन हो जाएगा, इसी तरह से ये थ्री की पावर जीरो प्लस थ्री के पावर वन होगा, और ये फाइव की पावर जीरो प्लस फाइव के पावर वन होगा बच्चे, और ये लास्ट वन जो है वो सेवन की पावर जीरो और सेवन के पावर क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। अब यहां से बताना बच्चे क्या आएगा, आप कहोगे सर ये तो दो होगा और किसी भी संख्या के पावर जीरो हो तो वो वन देता है, और टू और वन मिलके क्या हो जाएंगे, यहां से थ्री होगा। ये वैल्यू कितनी होगी, तो आप कहोगे सर यहां से वन और ये थ्री मिलके क्या हो जाएगा, फोर होगा। ये वैल्यू वन और फाइव मिलके सिक्स हो जाएगी बच्चे, और ये seven to the power zero one देगा और सेवन की पावर सेवन होगा तो सेवन और वन मिलके एट हो जाएगा। अब यहां से मल्टीप्लाई करोगे बच्चे तो चार तिया कितना हो जाएगा, बारह, और बारह का मल्टीप्लाई सिक्स से करोगे तो सेवेंटी टू आएगा, और यहां मल्टीप्लाई करना है एट से, तो एक बात बताना बच्चे, आठ दूना सोलह का छह हो गया और सतहठ ही छप्पन एक सत्तावन मतलब फिफ्टी सेवन यहां से आ जाएगा, और ये आंसर बनेगा कितना, 576, जो कि अपना ऑप्शन होगा। यहां पे बच्चे देखोगे तो 576 अपना ऑप्शन नंबर वन हो गया। अब एक बात बताना बच्चे, अगर आपसे कोई क्वेश्चन करे कि सर ये जो आपने बताया ये तो आपने टोटल सम ऑफ फैक्टर आपने बता दिया, लेकिन अगर एग्जामिनर हमसे क्वेश्चन करता है जिसमें वो पूछता है कि sir sum of, sum of even factor क्या होगा, सम ऑफ इवन फैक्टर, तो वो कैसे सॉल्व किया जाएगा। तो बच्चे अभी बात की गई थी, अगर आप कॉन्सेप्ट पे चलो तो अगर आप कॉन्सेप्ट पे चलोगे बच्चे तो यहां देखोगे कि सर इवन का फैक्टर कैसे निकल रहा था। तो यहां पे a to the power zero से बस स्टार्ट नहीं करते हैं, यहां start a to the power one से होता है और बाकी जो जैसे था वैसे ही रहेगा। मतलब कि अगर किसी भी संख्या के पावर जीरो लगाओ तो इसकी वैल्यू कितनी होती है, आप कहोगे सर इसकी वैल्यू तो वन होती है। इसका मतलब हुआ बच्चे कि जब यहां से हम इवन फैक्टर लेंगे तो ये वाला जीरो वाला टर्म अगर नहीं आएगा तो यहां एक जो होगा, वन जो होगा वो यहां कम आने लगेगा। जैसे कि ये वाला क्वेश्चन अगर बात किया जाए तो यहां पे टू की पावर जीरो की वैल्यू क्या थी, वन थी, और अगर आप यहां टू के पावर जीरो नहीं लोगे, इसकी शुरुआत यहां से करोगे तो जो ये दो और एक मिलके तीन आ रहा था वो ये नहीं होने की वजह से केवल यहां से क्या आएगा, दो आएगा।
और आप कहोगे कि सर पहले वाले टर्म में तो चेंज कर दिया, लेकिन आगे के सारे टर्म, तो वहाँ बात हुई थी कि आगे के सारे टर्म वैसे ही रहेंगे जैसे अभी तक आपके टोटल सम में चल रहे थे। तो यहाँ से जो वैल्यू आ रही थी वो आपको फोर मिल रही थी, यहाँ से भी फोर मिलेगी, यहाँ से सिक्स मिल रही थी, यहाँ से भी सिक्स मिलेगी, और यहाँ से जो एट मिल रहा था वो एट ही मिलेगा। और अगर आप इसको मल्टीप्लाई कर लोगे फ्रेंड्स तो यही आपका क्या हो जाएगा, सम ऑफ इवन फैक्टर। और बच्चे अगर आपसे कोई पूछ ले कि सर यहाँ अगर आपसे पूछा जाए कि sir sum of odd factor क्या होगा, सम ऑफ ऑड फैक्टर अगर पूछ ले कि क्या होगा, तो हम क्या कहेंगे, तो हम कहेंगे कि फ्रेंड्स अगर कॉन्सेप्ट देखा होगा तो उसमें हम पहले वाले टर्म को स्किप कर देते हैं, पूरा छोड़ देते हैं, और बाकी जैसे चल रहा था वैसे ही चलेगा। तो यहाँ से अगर आप देखोगे कि पहले टर्म को अगर पूरा छोड़ दिया जाएगा तो पहला टर्म तो यही है, और इससे जो वैल्यू मिल रही है वो क्या मिल रही है, तीन। तो इसको तो आप पूरा छोड़ दोगे, लेकिन चार, छह और आठ आपको मिलेगा कि नहीं फ्रेंड्स। तो आप अगर सम ऑफ ऑड फैक्टर निकालोगे तो फोर इंटू सिक्स और इंटू क्या हो जाएगा, एट हो जाएगा, और यही वैल्यू आपकी क्या हो जाएगी, sum of odd factor. Clear हो रहा होगा बच्चे। अब एक लास्ट क्वेश्चन और देखते हैं। अब आपसे एक लास्ट क्वेश्चन पूछा गया कि सर 280 के गुणनखंडों का योग क्या होगा, इनका सम ऑफ फैक्टर क्या होगा। तो बच्चे फिर 280 को हम फैक्टराइज करेंगे, जैसे ही करेंगे दो से अगर जाया जाएगा तो 140 बार में जाएगा, फिर दो से डिवाइड करेंगे बच्चे 70 आएगा, फिर दो से डिवाइड करेंगे 35 टाइम्स में जाएगा, फिर थ्री से डिवाइड किया जाएगा, सॉरी फाइव से डिवाइड किया जाएगा तो सेवन टाइम्स में जाएगा, और फिर सेवन से जाएँगे तो वन टाइम्स में जाएगा। मतलब यहाँ से जो बन के आया वो क्या निकल के आया बच्चे, तो हम लोग कहेंगे कि सर यहाँ दो तीन बार है तो टू की पावर थ्री हो जाएगा, एक बार पाँच है तो फाइव की पावर वन होगा, और एक बार सात है तो सेवन की पावर क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। क्लियर हो रहा होगा। अब यहाँ से अगर टोटल सम पूछे आपसे कि सारे फैक्टर का सम क्या होगा तो आप क्या कहोगे। अब आप डायरेक्ट सोचना बच्चे, अब इसको मैं या तो लिखूं यहाँ टू की पावर जीरो प्लस टू की पावर वन प्लस टू की पावर टू प्लस टू की पावर थ्री, या तो फिर मैं डायरेक्ट सोचूं कि सर टू की पावर थ्री तो एट होता है तो यहाँ से तो एट मिल गया, उसका आधा टू की पावर टू फोर हो जाएगा, उसका आधा टू होगा और उसका आधा टू की पावर जीरो वन हो जाएगा, तो हमको आठ चार बारह दो चौदह और एक यहाँ से क्या मिल गया पंद्रह, तो पहले वाले टर्म से अपने को क्या मिल गया बच्चे पंद्रह मिल गया। अब यहाँ फाइव की पावर वन जाएँगे तो ये जीरो और वन मिलके मतलब पाँच और एक मिलके क्या दे देगा, यहाँ से आपको मिल जाएगा फाइव और वन सिक्स मिलेगा। और इसको जब seven to the power zero plus seven to the power one करोगे तो यहाँ से आपको सेवन और वन क्या मिल जाएगा बच्चे, एट मिल जाएगा। मतलब कि अगर गुणा करूँ पंद्रह छक्के नब्बे हो जाएगा और मल्टीप्लाई विथ एट हो जाएगा, आठ नौ बहत्तर कितना आ जाएगा सेवन ट्वेंटी। मतलब अगर टोटल सम पूछे फैक्टर का तो हम आंसर क्या मारेंगे, सेवन ट्वेंटी जाएँगे। अब इसी में अगर किसी ने आपसे कि सर इवन का पूछ लिया कि sum of सम ऑफ इवन फैक्टर, तो बच्चे आप क्या बताओगे? तो आप कहोगे, बड़ी आसानी से आप आंसर दे पाओगे, आप कहोगे कि सर बस ये वाली जो फर्स्ट वैल्यू है ये टू की पावर जीरो से नहीं शुरू होगा, इसका मतलब इसमें एक जो यहां इसकी वैल्यू एक आ रही थी वो एक यहां कम हो जाएगा और जो पंद्रह आया करता था वो यहां से चौदह आ जाएगा और बाकी तो वैल्यू सेम रहेगी, सिक्स और मल्टीप्लाई विथ एट, यहां से अगर आप निकालोगे तो ये आपको इवन फैक्टर निकल जाएगा। और अगर बच्चे लास्ट पॉइंट ऑड फैक्टर की बात करें तो ऑड फैक्टर में क्या होगा, आप कहोगे सर पहले वाले टर्म को पूरा पूरा स्किप कर देंगे, छोड़ देंगे और बाकी जो था वो वही रह जाएगा छह और आठ, और सिक्स और एट का मल्टीप्लाई करोगे बच्चे आठ छक अड़तालीस, फोर्टी एट आएगा और यही फोर्टी एट आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो अगर आप पूछोगे टोटल सम तो आंसर होगा 720। अगर आप कहोगे इवन फैक्टर तो आप इसको मल्टीप्लाई कर लेना, जो आएगा वो आपका आंसर हो जाएगा। और अगर पूछेगा ऑड फैक्टर तो ऑड फैक्टर हमारा कितना हो जाएगा, 48 हो जाएगा। बात आपको समझ में आ रही होगी। तो ये तीन क्वेश्चन के थ्रू हम लोगों ने देखा कि हम कैसे सम ऑफ फैक्टर को निकालेंगे। अब नेक्स्ट वीडियो में हम कुछ और लेके आएंगे, तब तक के लिए अगर जिन बच्चों ने भी सब्सक्राइब नहीं किया है वो इसे सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।